हेलो फ्रेंड्स विल्कम बैक टू माई चैनल फ्रेंड्स यह मेरा अडिनियम का पोधा है जिसे लाए हुए काफी दिन हो गए अपने गाडन के आड्स मॉस्ट पेर में मीक्स हो जाए करके मैंने यहीं रखा था तो अभी मैं इसका रिपॉर्टिंग करने के लिए सोच रही हूं तो पहले यहां से इसको कट करके निकालते हैं कि रेट सोल में ही लगा है फिर देखते हैं कि इसकी केंडिसल तैसी है फिर इसे अपने गाडन साइल में लगाएंगे काफी ज्यादा मट्टी लगाए रखा है तो पहले हम इसे निकाल लेते हैं इस तरह से फ्रेंट्स काफी बड़ा प्लांट है काफी हाड सोईल है मुझे इसकी सोईल को तो निकालनी पड़ेगी से निकल नहीं रहा है इतनी हाड सोईल में हम इसे नहीं छोड़ सकते यह दिखिए काफी बड़ा कोडेक्स है फ्रेंट्स इसे पुरी दर से निकाल लेते हैं फीर आते हैं वीडियो में और फ्रेंट्स से दिखिए कितना बड़ा इसका कोडेक्स है यहां लग गया और यह इस तरह से है इसमें सीट पॉट भी लगा है और फ्लावर्स भी आए हैं कि मुझे भी ऐसे ही लगाना होगा तो कोडेक्स तो निकल गया पी मही से पानी में धो करके देखती हूं उसके बाद रिपोट करेंगे तो फ्रेंड्स मैं अभी इसे इस तरह से पानी में रख दे रहे हूं ताकि यह दूल जाए और फिर देखें इसकी कर्णिशन कोडेक्स की कैसी है तो अब हम इसे पानी से निकालते हैं यह इस तरह से है और इसमें हम थोरी थोरी फंजी सेट लगा देंगे तो एक कोडिक्स को तो फ्रेंड्स मैंने इसमें पुरी तरह से साफ का फंजी सेट लगा दिया है और अब करेंगे रिपोर्टिंग तो आए सोइल मीडिया तयार करते हैं अब फ्रेंड्स मीडिया की बात करें तो यह सैंड है जिसमें वजरी भी है और यह गोबर की खाद है यह गार्डन सोइल है यह डियपी के दाने है यह कोको पीट है आप समसल्ट है और यह फंजी साइड है और थोरे से यह बोन्वील लाइब बी चाहिए और निमखली बाद दाल दे रहे हैं और फिर मिक्स करेंगे और फेश्क्राण सब्सक्राइब और मोटी वाली बजरी भी डालई रहे है इस तरह से हैं यह मोटी वाली बजरी है तब फिर सबसु मिक्स करते हैं यह ज्यादा मोटा मोटा पार्टिकल से उसे निकाल करके इस तरह से मिक्स कर दे रहे हैं कि हडिनियम के सोयल मिक्सर को बहुत ही ज्यादा मिक्स करना पड़ता है कि कहीं पर कुछ भी रहना जाएं और देखिए फ्रेंड्स किता अच्छा सोयल मिक्सर बना है तो अब हम यह प्लांटर ले रही हूं यह काफी बड़ी सी है और उसके डेलेंस के लिए पाने निकलता रहे और उसके उपड़ से थोरे से तभी यह मोटा वाला भी डाल दे रहे हैं अब सोयल मिक्सर भरेंगे और फ्रेंड्स फिर उसके उपर इस तरह से इस अडेनियम को रख करके सोयल मिक्सर भरेंगे तो थोड़ा मुश्किल होगा उठा के भरते हुए इस तरह से बाकी का प्रोसीजर तो ऐसी है लेकिन फिर कर लेते हैं तो रहा सेंटर में करके डालना पड़ेगा इस तरह से इस तरह से सोयल मिक्सर भर देंगे तो इस तरह से मैंने सोयल मिक्सर तो भर दिया अब उपर से यह पनींगी साइड वाला पानी भी डाल देंगे अच्छा से इस तरह से पुरा डिने जाओद द्रेन से निकल आया जाओट हो गया पानी सब भी दर से निकल रहा है तो ओके बाई फ्रेंट्स अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कमेंट किजिएगा और अगर मेरे चैनल पर ने है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दिजिएगा ओके बाई